नमस्कार, सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy पर। दोस्तों, अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट से बड़ी अपडेट इस वक्त निकलकर सामने आ रही है, जिसको आप सभी के साथ इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की सही सटीक और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो और देख लेते हैं अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट से क्या बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले से संबंधित सभी याचिकाओं को खारिज करते हुए हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच ने अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती के सत्ताईस हजार सात सौ तेरह रिक्त पदों को नए विज्ञापन के तहत दो माह में विज्ञापन जारी करते हुए भर्ती प्रक्रिया के तहत भरने का आदेश जारी किया गया था। लेकिन सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से उस आदेश के अमल को लेकर के कोई भी कार्रवाई आगे नहीं बढ़ाई गई थी और तीस तैंतीस मामले से जुड़े हुए अभ्यर्थियों की तरफ से हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच के आदेश को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया गया था। तो दोस्तों, हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच का आदेश 27 अगस्त को जारी हुआ था और सितंबर के फर्स्ट वीक में ही शिवम तिवारी एंड टीम की तरफ से हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच के आदेश को चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका फाइल कर दी गई थी और उसी याचिका पर अभी तक डिफेक्ट लगा हुआ है, क्योंकि शिवम तिवारी एंड टीम की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में इस केस की मजबूत पैरवी और तीस तैंतीस वाले अभ्यर्थियों की जीत सुनिश्चित कराने को लेकर के ऐसा जानबूझकर किया गया था, क्योंकि वो चाहते थे कि इस मामले से संबंधित जितनी भी एसएलपी सुप्रीम कोर्ट में आनी है सब आ जाएं और एक साथ बंच के रूप में कनेक्टेड होकर के सुनवाई के लिए आगे प्रोसीड हों और सारी जब एसएलपी सुप्रीम कोर्ट में फाइल हो जाएंगी तो हम अपनी एसएलपी जो कि लीडिंग एसएलपी रहने वाली है तीस तैंतीस मामले में अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती से संबंधित जो है उसका डिफेक्ट सही करा करके सुनवाई के लिए जो है केस लिस्टेड कराया जाएगा। अब एक बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है कि जो तीस तैंतीस मामले की जो पैरवी हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच में टीम कर रही थी उसकी तरफ से आज सुप्रीम कोर्ट में एक SLP File कर दी गई है। लेकिन जो नई SLP सुप्रीम कोर्ट में तीस तैंतीस मामले को लेकर के फाइल की गई है उस पर एक बड़ा खुलासा है। जिस तरीके से हाईकोर्ट की डिवीजन बेंच में तीस तैंतीस मामले की लचर पैरवी की वजह से तीस तैंतीस पर न्याय नहीं मिल पाया है अभ्यर्थियों को, और उसी तरीके से एक जो नई SLP legal team की तरफ से फाइल की गई सुप्रीम कोर्ट में, उसमें भी कहीं ना कहीं एक बड़ा झोल देखने को मिला है और जो कहीं ना कहीं तीस तैंतीस से जुड़े अभ्यर्थियों के लिए जो है नुकसानदायक साबित हो सकता है। क्या है मामला, क्या है एसएलपी से जुड़ी हुई जानकारी, उस पर नजर डाल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं जो नई SLP सुप्रीम कोर्ट में फाइल की गई है उनसे जुड़ी हुई डिटेल्ड जानकारी यहाँ पर है। जो दो SLP File की गई इसमें सीरियल नंबर पहले पे जो है उसका डायरी नंबर सैंतालीस तीन सौ अट्ठावन स्लैश दो हज़ार चौबीस है, पिटिशनर नेम अभय सिंह और रिस्पोंडेंट यहाँ पर स्टेट ऑफ उत्तर प्रदेश को बनाया गया है और अभी इसका स्टेटस जो है वो भी पेंडिंग शो हो रहा है। आगे यहाँ पर जो सेकंड एसएलपी जो फाइल की गई है, जिसका सीरियल नंबर दो देख सकते हैं, डायरी नंबर अड़तालीस जीरो अड़सठ और स्लैश दो हज़ार चौबीस है। और यहाँ पर ये जो SLP File की गई आलोक कुमार के नाम से फाइल की गई है, जो इसमें रिस्पोंडेंट स्टेट ऑफ यूपी को बनाया गया है। इसका स्टेटस भी अभी पेंडिंग शो हो रहा है। तो कुल मिलाकर के जो ये आलोक कुमार के नाम से SLP File की गई है सुप्रीम कोर्ट में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले को लेकर के, ये आलोक कुमार जिनके नाम से ये एसएलपी गई है, ये उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में चयनित अभ्यर्थी हैं और इस इनके नाम से जो SLP File की गई है, तो कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट में अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले से जुड़े हुए अभ्यर्थियों को आर्टिकल 142 के तहत राहत मिल सकती थी मर्सी के बिहाफ पर। और इस तरीके से जब चयनित के नाम पर एक SLP File करते हुए मर्सी की आप मांग करेंगे तो कहीं ना कहीं आपको झटका सुप्रीम कोर्ट से भी लग सकता है, क्योंकि जब आप ऑलरेडी चयनित हैं तो आप भले ही दूसरी भर्ती में चयनित हैं, लेकिन आपके पास जीवन जीने का अधिकार के तहत आपको एक रोजगार उपलब्ध करा दिया गया है, तो आप किस बिहाफ पे मर्सी मांग रहे हैं। तो दोस्तों जो ये नई SLP File की गई है, पता नहीं किस ए, सोच विचार के तहत फाइल की गई है, किस अधिवक्ता की सलाह पे फाइल की गई, जो चयनित अभ्यर्थियों के नाम पर ये एसएलपी डाली गई है। ये इस तरीके से आपको बता दें, अगर आज सुप्रीम कोर्ट में आगे केस लड़ा जाएगा तो तीस तैंतीस पर वहां से भी मुंह की खानी पड़ सकती है, क्योंकि यहां पर किसी अचयनित के नाम से अगर SLP File की जाती तो ज्यादा बेहतर होता। लेकिन टीम को कोई ना कोई विधिक सलाहकार जरूर मिला होगा इस तरीके का कदम आगे उठाने के लिए, और तभी उनकी तरफ से ये जो है SLP File की गई है। अब किस बिहाफ पे फाइल की गई है, क्या चीज सोच के फाइल की गई, ये तो टीम ही जवाब दे सकती है जिसकी तरफ से ये SLP File की गई है। हालांकि यहाँ पर हमारी जानकारी जो आप तक पहुंचाने का उद्देश्य था वो ये था कि अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में अन्य एसएलपीज भी पहुंच चुकी हैं और अब शिवम तिवारी एंड टीम की तरफ से अपनी एसएलपी जो सबसे पहले फाइल की गई थी सितंबर के फर्स्ट वीक में, उसके डिफेक्ट को दूर कराते हुए और सुप्रीम कोर्ट के अंदर तीस तैंतीस मामले को लेकर के मजबूती से पैरवी की जाएगी और मर्सी के बिहाफ पर ही सही लेकिन तीस तैंतीस से संबंधित अभ्यर्थियों को न्याय दिलाने का प्रयास किया जाएगा। अब शिवम एंड तिवारी टीम की तरफ से पुरजोर प्रयास किया जाएगा और सबसे पहला कार्य होगा अपनी एसएलपी का डिफेक्ट दूर करा करके मामले को सुनवाई के लिए लिस्टेड कराना। जल्द ही शिवम तिवारी टीम की तरफ से उनकी एसएलपी का जो डिफेक्ट है उसे दूर करा करके लीडिंग एसएलपी के रूप में उसे सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए लिस्टेड कराने का प्रयास किया जाएगा। और यहां पर आप सभी को बता दें जो दो एसएलपी आज सुप्रीम कोर्ट में पहुंच चुकी हैं और यहां पर अब चीजें जो हैं वो आगे बढ़ेंगी और सुप्रीम कोर्ट में पहली सुनवाई के लिए केस बहुत जल्द लिस्ट हो सकता है।
तो दोस्तों आप सभी को बता दें, कल से ही शिवम तिवारी टीम की तरफ से अपनी एसएलपी के डिफेक्ट दूर कराने को लेकर के प्रयास जो है शुरू कर दिया जाएगा। और यहां पर आप सभी को बता दें कि नवंबर में अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती तीस तैंतीस मामले पर सुप्रीम कोर्ट में पहली सुनवाई के लिए केस लिस्टेड होकर के आ सकता है और पहली सुनवाई पर जो है केस आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा। अब देखना यह है जो टीमें सुप्रीम कोर्ट के अंदर पहुंची हैं वो किस तरीके से हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच के आदेश को चेंज कराती हैं और तीस तैंतीस मामले पर अभ्यर्थियों को राहत मिलती है सुप्रीम कोर्ट से, क्योंकि एसएलपीज का ग्राउंड बहुत इंपॉर्टेंट होता है और पिटिशनर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि अपोजिशन जो है वो सारे पॉइंट्स जो है आपके अगेंस्ट जो है लेकर के सुप्रीम कोर्ट में जाता है, जिससे आपकी वीकनेस को पता करके उसी पॉइंट को जो है बहस के दौरान बार-बार उठा करके जो है मामले को कमजोर किए जाने का प्रयास किया जा सकता है। कुल मिलाकर के आप सभी को बता दें, बहुत जल्द अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले को लेकर के सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए मामला लिस्टेड होगा। जैसे ही मामला सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए लिस्टेड होता है या कोई बड़ी अपडेट निकलकर सामने आती है तो आप सभी को चैनल के माध्यम से आप उसके बारे में जानकारी दी जाएगी। कुल मिलाकर के अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस मामले को लेकर के शिवम तिवारी टीम की तरफ से बड़ा कमिटमेंट है और कहा जा रहा है कि बहुत जल्द सुप्रीम कोर्ट से हम लोगों को राहत मिलेगी और आने वाला समय जो है वो अड़सठ हजार पाँच सौ शिक्षक भर्ती में तीस तैंतीस कटा पास अभ्यर्थियों के लिए एक बड़ा जो है और अच्छा समय होने वाला है। तो देखना ये होगा कि जिस तरीके से कमिटमेंट है, आगे ये टीम किस तरीके से अपने कमिटमेंट पे खरा उतरती है और सुप्रीम कोर्ट से तीस तैंतीस मामले को लेकर के अपने पक्ष में डायरेक्शन या आदेश जारी कराने में सफलता प्राप्त करती है। आगे की जो भी अपडेट होगी चैनल के माध्यम से आप सभी को समय समय पर दी जाती रहेगी। कुल मिलाकर के आज की ये बड़ी अपडेट में बस इतना ही। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।